तो ये हमारा विंडोज़ का स्क्रीन है, हर कोई फेमिलियर होगा इसके साथ। Just like other C D E ऐसे अलग अलग ड्राइव्स होते हैं। एनीवे anyway, मैं डॉक्यूमेंट्स के अंदर जाता हूँ और इसके अंदर एक फोल्डर क्रिएट करता हूँ। लेट्स से अभी के लिए नाम दे देता हूँ टेस्ट, और वो दे के मैं अभी उसके अंदर जाता हूँ। अब सबको पता है इसमें कि कैसे ऑपरेट किया जाता है, फाइल बनाई जाती है, कॉपी पेस्ट वगैरह एवरीथिंग। एक फोल्डर बनाता हूँ जिसका मैं नाम देता हूँ वन एज ऑफ now. और अब करना ये है कि ऐसे ही मुझे दस फोल्डर बनाने एक के बाद एक, जैसे ये दे दिया मैंने दो, अभी ऐसे ही मुझे कंटिन्यूसली बनाते जाना है, लेकिन जल्द से जल्द। वेल इट्स क्वाइट चैलेंजिंग, इतना आसान नहीं कि मैं एक झटके में दस फोल्डर बना दूँ। लेकिन लिनक्स एक ऐसा ऑपरेटिंग सिस्टम है जहाँ पे मैं एक झटके में दस के दस फोल्डर बना सकता हूँ और फिर उसको मैं वापस से डिलीट भी कर सकता हूँ। तो चलो देखते हैं कि ये कैसे पॉसिबल है लिनक्स में और उसमें बाकी सब चीज़ डिलीट करना, कट, कॉपी पेस्ट कैसे किया जाता है, सब कुछ डिटेल में शुरू करते हैं। Let's begin with Linux navigation. तो मैंने ओपन कर लिया हूँ अपने पीसी में विजुअल स्टूडियो कोड, और ये इंस्टॉल करने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम ये यूज़ नहीं करने वाले फ़िलहाल। मैं बस बताना चाहता हूँ कि जनरली लोग टर्मिनल की प्रैक्टिस करने के लिए ये सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें टर्मिनल रहता है। अब प्रॉब्लम ये है क्योंकि ये विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है तो ये प्रॉपरली वर्क नहीं करता है, उतना ऑप्टिमाइज नहीं होता और बहुत सारे कमांड इसमें चलते नहीं है। So it's not good idea to start with Visual Studio Code. Instead हमारे पास एक अच्छा ऑप्शन है, उसके लिए आपको ज़्यादा कुछ करना भी नहीं है। सिंपली गूगल चालू करना है, उसके अंदर सर्च करना है गूगल क्लाउड शेल, और एज सुन एज आप सर्च करोगे आपको टॉप पे दिख ही जाएगा। बस स्पॉन्सर्ड वाले को छोड़ दो और नीचे में क्लाउड शेल है उस पर क्लिक करो। तो जैसे ही आप क्लिक करोगे आपके सामने ये स्टार्ट हो जाता है और आपको क्रेडिट कार्ड वगैरह की भी ज़रूरत नहीं है इसके लिए, बस आपको जीमेल का अकाउंट होना चाहिए, लॉगिन कर लेना है इसमें जीमेल के अकाउंट से। और उसके बाद जैसा कि आपको स्क्रीन के सामने दिख रहा है क्लाउड शेल लिखा हुआ, इसमें गो टू कंसोल करना है और अब आपके सामने ये लोड हो रहा है। अभी आप देख ही सकते हो नीचे के साइड में इट्स ऑलरेडी लोडिंग, और ये आपको यहाँ पर टर्मिनल मिल जाएगा। So there is no need externally कि आप कोई सॉफ्टवेयर अपने पीसी में डाउनलोड करो। अभी देख रहे हो इनिशियलाइज हो रहा है और हियर यू गो, हमारे सामने स्टार्ट हो गया एक टर्मिनल। और अब यहाँ पे आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सकते हो and I think this is the best place to practice for terminal.
तो अभी आप यहाँ पे कॉलन के बाजू में देख सकते हैं एक एक सिंबल दिख रहा है, उसे हम टिल्डे बोलते हैं। ये टैब के ऊपर होता है, आपके कीबोर्ड में जो टैब रहता है आप जस्ट उसके ऊपर देख सकते हैं कि एक टिल्डे बना हुआ। ये रिप्रेजेंट करता है कि ये जो है ये आपका होम स्क्रीन है। अभी आप अपने लिनक्स के होम टैब में एग्जिस्ट करते हो। तो सबसे पहले तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि आप हो कहाँ पे, आपकी नेविगेशन क्या है, और उसके लिए एक चीज़ें जो यूज़ करते हैं कमांड है वो है पी डब्ल्यू डी। जैसे ही आप ये टाइप करोगे, इंटर करोगे, आपको पता चल जाएगा कि आप इस वक्त कौन से डायरेक्टरी पे हो। और उसके अलावा डॉलर के पहले भी आप देख सकते हो टिल्डे मतलब होम है, यानी आप होम में ही हो। सो, जैसे मैंने पी डब्ल्यू डी पे क्लिक किया, you can see वो हमें बता रहा है हम होम के अंदर Corexemel Media में है। तो बेसिकली Corexemel Media हमारा एक यूज़र है, जिस बारे में मैंने ऑलरेडी बनाया था कि बताया था कि यूज़र क्या होता है। अब मैं बताना चाहता हूँ आप लोग को एल एस कमांड के बारे में। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट कमांड है और इससे ये होता है कि हमको लिस्ट मिल जाता है करंट डायरेक्टरी में क्या-क्या चीज़ है उसके बारे में देखने के लिए। फॉर एग्जांपल अगर मुझे देखना है कि इस वक्त क्या है तो मैं देख सकता हूँ मेरे इस होम डायरेक्टरी में readme cloudshell dot T X T नाम से एक फाइल मौजूद है। अब इस पॉइंट पे मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि मैं हमेशा आगे आने वाली वीडियो में डायरेक्टरी वर्ड का यूज़ करूँगा, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना है कि मैंने कौन सा वर्ड बोल दिया directory. It's basically a folder, folder is equal to directory, यही मतलब है उसका और कुछ भी नहीं है। लिनक्स में यही वर्ड यूज़ किया जाता है। अब कैसे बनाया जाता है डायरेक्टरी, तो उसका सिंपल तरीका एम के डी I R लिखो, यानी make directory M K D I R, space देके जो भी हमको नाम देना है वो नाम बस डाल देना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे नाम दे देता हूँ सैम्पल, तो मेक डायरेक्टरी, डायरेक्टरी का नाम होगा सैम्पल, और एज सुन एज मैं इंटर दबाऊंगा डन हो गया, कुछ भी इसने एरर नहीं दिया, इसका मतलब हो गया। चलो मैं एल एस करके चेक कर लेता हूँ कि मेरे करंट डायरेक्टरी में क्या-क्या चीज़ है। जैसे हमने पहले ही पढ़ा था एल एस से होता क्या है, तो यहाँ पे दिख रहा है सैम्पल जो ब्लू कलर में डिनोट कर रहा है, और इसका मतलब ये कि वो एक डायरेक्टरी है, वो एक फोल्डर है, और साथ ही हमारा जो पहले से अवेलेबल था cloud shell dot T X T. तो इस तरह हमने एक सिंपल तरीके से एक डायरेक्टरी बना लिया है। अब जब भी आप एक डायरेक्टरी बनाते हो तो आपका मन करता है कि मैं उस डायरेक्टरी के अंदर जाऊं, जाके देखूं, यानी उस फोल्डर के अंदर जाऊं। तो इसी को हम कहते हैं चेंज डायरेक्टरी, यानी सी डी। मेरा मन कर रहा है मैं अपनी डायरेक्टरी चेंज करूं, सी डी, सी डी करके मैं सैंपल के अंदर जाना चाहता हूं, इसलिए मैं यहाँ पे लिखूंगा सैंपल, चेंज डायरेक्टरी सैंपल, यानी मैं अपनी करंट डायरेक्टरी चेंज करके मैं सैंपल डायरेक्टरी के अंदर जा रहा हूँ।
लेकिन यहाँ पर मैं एक, एक इम्पोर्टेंट चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपको पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं, आप बस एस ए या जो भी स्टार्टिंग वर्ड है वो दबा के टैब बटन दबा दो, वो खुद आगे का कंप्लीट कर लेता है। ये याद रखना बड़ी काम की चीज़ है। उसके बाद इंटर करूंगा और देख सकते हो मैं सैंपल के अंदर आ गया हूँ। आप एकदम अच्छे से देख सकते हो कि मैं टिल्डे यानी होम डायरेक्टरी स्लैश सैंपल यानी होम डायरेक्टरी में जो सैंपल नाम से डायरेक्टरी थी मैं इस वक्त उसके अंदर हूँ। तो मैं एल एस कमांड डालता हूँ और चेक कर लेता हूँ कि सैंपल डायरेक्टरी के अंदर क्या है। कुछ भी नहीं आया है, इसका मतलब कुछ भी नहीं है। ऑफ कोर्स अभी अभी हमने नया फोल्डर बनाया तो कैसे आएगा। तो चलो हम डायरेक्टरी बनाना तो सीख गए, अब बात करते हैं कि हम किस तरह से एक फाइल को बना सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक ऐसी चीज़ जो नोटपैड में खुलती है उसको फाइल कहते हैं। तो अगर मैं टच लिखूं टी ओ you C H और उसके बाद फाइल का मैं कुछ भी नाम दे देता हूँ और साथ में मेक श्योर कि आप एक्सटेंशन लगाओ, जैसे यहाँ पे डॉट टी एक्स टी यानी ये वही चीज़ है जो नोटपैड में खुलता है। तो टच स्पेस जो भी नेम देना है वो डॉट टी एक्स टी, ये मैंने जैसे ही डाला कि ये मेरे लिए एक फाइल क्रिएट कर देगा जो कि विंडोज़ में नोटपैड में खुलता है। तो मैं इंटर कर लेता हूँ और देखता हूँ क्या होता है। इसने कुछ एरर नहीं दिया, मतलब हो गया। एल एस करके चेक कर लेता हूँ। So now you can see there is one file test dot T X T. अब मान के चलो मुझे वापस से जाने का अपने होम डायरेक्टरी पे, इस वक्त मैं सैंपल के अंदर हूँ, मुझे वन स्टेप बैक जाने का, क्योंकि सैंपल के पहले होम डायरेक्टरी यहाँ पे आप देख ही सकते हो, स्लैश के पहले होम। तो उसके लिए जो यूज़ होता है, ऑफ कोर्स हम डायरेक्टरी चेंज कर रहे हैं तो लिखेंगे सी डी और साथ में लिखेंगे डॉट डॉट। डबल डॉट का मतलब है वन स्टेप बैक, हम कहीं पे भी है तो उससे एक स्टेप बैक उसको कहते हैं डॉट डॉट। तो देखो अब मैं आ गया होम डायरेक्टरी पे। चलो वापस से एल एस करके देख लेता हूँ कि इस वक्त क्या है। तो जैसा कि क्लियरली दिख रहा है जो मैंने बनाया हूँ सैंपल नाम से वो है, और जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करता था readme cloud shell dot T X T file वो एक है। अब क्या करते हैं, फॉर जस्ट प्रैक्टिस पर्पस मैं एक बार फिर से एक डायरेक्टरी बना लेता हूँ जिसका नाम दे देता हूँ दिस टाइम, लेट से मैं टेक्नोलॉजी नाम दे देता हूँ। मैंने ये नाम दे दिया और अब मैं एल एस करके देख लेता हूँ क्या क्या है। तो देख सकते हो टेक्नोलॉजी नाम से कुछ बन चुका है। अब मैं टेक्नोलॉजी के अंदर जाता हूँ चेंज डायरेक्टरी करके, सीडी करके, और अब मैं अंदर आ गया हूँ। और लेट से मैं एक और डायरेक्टरी बना लेता हूँ यहाँ पे, इसका नाम दे देता हूँ टेस्ट। तो अब मैं एल एस कर लेता हूँ और देख लेता हूँ कि टेस्ट बना है क्या, तो ये बना हुआ है। अब मैं अपनी डायरेक्टरी चेंज करके let me go inside the test, और ये रहा हमारा एक फ़िलहाल तक अभी तक का स्ट्रक्चर। तो अब हम लोकेशन के बारे में, पाथ के बारे में फिर से देख लेते हैं कि आपका करंट पाथ क्या होता है। ये जो डॉलर के पहले जो भी है, जो अभी मैंने हाईलाइट किया हूँ, ये हमारा पाथ है, करंट लोकेशन है। और ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अक्सर लोग गलती कर देते हैं यहाँ पे, बिगिनर्स लोग। तो पी डब्ल्यू डी भी आप डालोगे तो आपको एग्जैक्टली बता दिया जाएगा कि आपका लोकेशन क्या है। एज ऑफ नाउ मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ मेरे इस करंट लोकेशन को और आपको बताता हूँ कि अब हम क्या करने वाले हैं। तो ये मैंने कॉपी कर लिया और इसके बाद मैं सी डी करूँगा और डॉट डॉट डालूंगा। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है कि जब भी मैं सी डी डॉट डॉट करता हूँ मैं तो वन स्टेप बैक जाता हूँ, यानी अब मैं करूँगा तो मैं टेक्नोलॉजी में चला जाऊँगा। लेकिन मान के चलो मुझे जाना है होम डायरेक्टरी पे, तो क्या कोई शॉर्टकट है कि मैं डायरेक्ट होम डायरेक्टरी पे चला जाऊँ? आपको बताया ही था मैंने, टिल्डे का मतलब होता है होम डायरेक्टरी। तो आपको हमेशा डॉट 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 करके पीछे जाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा टिल्डे डालो पहुंच जाओ।
तो अब मैं चेंज डायरेक्टरी करके सैम्पल के अंदर चला जाता हूँ। वहाँ पे देखो एल एस करके देख लिया मैंने, यहाँ पे सिर्फ टेस्ट डॉट टी एक्स टी है हमारे पास में। अब हमें करना ये है कि इस फाइल को कॉपी करना है और टेक्नोलॉजी के अंदर डालना है, यानी अब हम सीखने वाले हैं कॉपी पेस्ट करना लिनक्स के अंदर। सो स्टार्ट करते हैं। तो कॉपी करने के लिए सिंपली हमारे पास कमांड है जिसको हम कहते हैं C P. C P means copy. Space देके जिस चीज़ को कॉपी करना है उसका नाम डालना पड़ता है। जैसे हमारे केस में टेस्ट डॉट टी एक्स टी है जिसको हमको कॉपी करना है, और फिर वापस से स्पेस देना है और उसके बाद जिस लोकेशन पर डालना है वहाँ का पाथ डालना पड़ता है, वहाँ का एड्रेस डालना पड़ता है, लोकेशन डालना पड़ता है, ताकि इस पर्टिकुलर फाइल को हम कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट कर सके। एज ऑफ नाउ मैंने याद है मैंने कहा था कि कॉपी कर लेना है पी डब्ल्यू डी करके, तो उस पाथ पे हमको बेसिकली डालना है। टेक्नोलॉजी के अंदर टेस्ट नाम से अपना डायरेक्टरी है, हम उसके अंदर अपना टेस्ट डॉट टी एक्स टी डालने वाले, तो वहाँ जाने की मुझे ज़रूरत नहीं है, मुझे सीधा यहीं पे वो पाथ पेस्ट करना है। और देख रहे हो जैसे कोई एरर नहीं दिख रहा है, इसका मतलब कि हमने कॉपी पेस्ट कर दिया है। अब चेक करने के लिए एक तो हमारे पास ऑप्शन है कि हम डायरेक्ट वहाँ पे चले जाएं नेविगेट करके, जैसे सी डी होम डायरेक्टरी और फिर वहाँ से C D technology and then so on. लेकिन मैं इतना मेहनत नहीं करूँगा। हमारे पास एक लिनक्स में एक फीचर है कि हमको वो सब करने की ज़रूरत नहीं, हम यहीं के यहीं से वहाँ पहुँच सकते, बस हमको उस पाथ को कॉपी करना है। मैं यानी अगर सिर्फ एल एस स्पेस दे के वहाँ का पाथ दे दूँ तो विद इन दिस डायरेक्टरी मैं उस डायरेक्टरी के कंपोनेंट्स को भी चेक कर सकता हूँ। तो तो मैं एल एस कर लेता हूँ और अब मुझे वहाँ पे एड्रेस डालना पड़ेगा, पाथ डालना पड़ेगा, लोकेशन डालना पड़ेगा उस जगह का। तो मैं वो पेस्ट कर लेता हूँ जो कि मैंने कॉपी किया था। उप्स, आ, मेरे से गलत हो गया, मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ इसको हटा के। तो मैं इसको हटाता हूँ और जो हमारा ओरिजिनल ये हमको लेना था तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ। So once again L S space और उसे पेस्ट करता हूँ। अब मैं इंटर दबाता हूँ, लेट्स सी देखते हैं क्या होता है। तो जैसे ही मैं इंटर दबाऊँगा तो जैसे मैं एल एस करता हूँ तो मुझे test dot T x T मिल गया और अब हमारा इतना पार्ट तो काफ़ी क्लियर है। और ये बस मैंने अभी जस्ट कॉपी करके किया था जो आपके सामने किया था, लेकिन स्टिल अगर किसी भी तरह का कन्फ्यूजन है, ऑफ कोर्स होगा, क्योंकि अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो कंफ्यूज होने वाली चीज़ ही है। तो लेट्स से मैं वंस अगेन कर लेता हूँ, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अभी आप देख रहे हो एल एस किया हूँ, test dot T x T है सैम्पल के अंदर में, इसमें तो कोई डाउट नहीं, इतना तो अच्छे से क्लियर होगा। अब मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। कॉपी करने के लिए as always C P for copy, C P space जिसको कॉपी करना है वो डाल दिया, स्पेस जहाँ डालना है वहाँ। अब मुझे होम डायरेक्टरी पे डालना है, तो होम मतलब टिल्डे से उसको डिफाइन किया जाता है, तो मैं सिंपली टिल्डे लगा देता हूँ। और अब मैं इंटर करूँगा तो ये सीधा होम डायरेक्टरी पे पहुँच जाएगा, कॉपी पेस्ट हो जाएगा। तो ओके, कोई एरर नहीं है, इसका मतलब सक्सेसफुल हो गया। मैं सी डी करता हूँ, टिल्डे लगाता हूँ, होम डायरेक्टरी पे आ गया। अब मैं एल एस करके चेक कर लेता हूँ, तो आप देख सकते हो test dot T x T वहाँ पे सक्सेसफुली आ गया। इसका मतलब कॉपी पेस्ट हमारा वर्क हो चुका है। अब हमको ये करना है, जैसे अभी तक मैंने आपको दो तरीका बताया, एक तो ये ऐसा कॉपी कर लो फाइल के पाथ को, या फिर आप डायरेक्टली नॉर्मली भी डाल सकते हो। बाय द वे आपको कॉपी करने के लिए बार बार पी डब्ल्यू डी करके उसका पूरा लोकेशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली जो डॉलर के पहले वाला एरिया है उसको भी कॉपी कर सकते हो। और उसके अलावा एल एस करके सिंपली आपको याद रहना चाहिए बस कि मैंने कौन सी चीज़ कहाँ पे रखी। फॉर एग्जांपल इस केस में मैं टेक्नोलॉजी लिखता हूँ, टी ई लिखा। अब इसके बाद में मैं टैब दबाऊंगा, मैंने पहले भी बताया हूँ कि पूरा लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे टेक्नोलॉजी और टेस्ट दोनों का कॉमन है टी ई, इस वजह से ये आगे नहीं बढ़ रहा है। दैट्स वाई मैं एक बार सी लिख दूंगा और उसका टैब करूँगा तो अब टेक्नोलॉजी आ जाएगा। अब टेक्नोलॉजी आ गया। नाउ अगेन अब मुझे पता है टेक्नोलॉजी के अंदर ऑलरेडी मैंने रखा हुआ है टेस्ट नाम से, तो मैं सीधा टी दबा के टैब दबा दूंगा तो वो खुद ले लेगा टेस्ट। देख रहे हो, अब मुझे याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है कि, कि उस लोकेशन का क्या है और कॉपी करके पेस्ट नहीं करने की कोई ज़रूरत नहीं। बस सिंपल तरीके से मैं वहाँ के डायरेक्शन को लेके आ सकता हूँ, कॉपी पेस्ट कर सकता हूँ।
तो कॉपी करना तो आप लोगों ने सीख लिया लिनक्स में, लेकिन अब हम सीखते हैं कि कट पेस्ट कैसे किया जाता है। कट पेस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, सीखना भी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए इसको अच्छे से सीखते हैं कि कैसे किया जाता है कट पेस्ट। तो कट करने के लिए हम सिंपली जो यूज़ करते हैं वर्ड वो है मूव। हम मूव करते हैं किसी भी फाइल को एक जगह से दूसरे जगह। अब इस केस में हम readme cloud shell dot T X T को हम मूव करेंगे, कट करेंगे और इसको कहीं और डाल देंगे। तो कहाँ पे डालें, चलो ठीक है, तो मैं आपको पहले कमांड बता दूं कि कैसे करते हैं। अब इस फाइल को अगर मुझे करना है, मूव करना है या कट करना है, तो उसके लिए जो कमांड है वो है एम वी, ठीक है। सिंपली एम वी लिखना है, स्पेस देना है और जिस फाइल को कट करना है उसका नाम लिखना है। जैसे यहाँ पे मैंने रीडमी लिखा, टैब दबाया, उसने पूरा ले लिया। और अब एज ऑलवेज मुझे अब पाथ डालना है, जिस पाथ पे मुझे, मुझे इसको पूरी तरह से मूव कर देना है। तो बस यही फंडा है, जैसे कॉपी करते हैं सीपी लगा के, उसी तरह मूव करते हैं एमवी लगा के। मूव का मतलब होता है कट पेस्ट करना। तो मैं सैम्पल के अंदर इसको डाल देता हूँ और चेक कर लेता हूँ। तो आप देख सकते हो मैंने एल एस किया और यहाँ पे मुझे नहीं दिख रहा है रीडमी। वही मैं सी डी करके अब सैम्पल के अंदर जाता हूँ, सैम्पल के अंदर चला गया। अब मैं एल एस करता हूँ और यहाँ पे आ गया। इसका मतलब मैंने सक्सेसफुली कट करके पेस्ट कर दिया। अब आप देख रहे होंगे यहाँ पे एक प्रॉब्लम कि इतना भर चुका है, लाइक बहुत ज़्यादा ही कोड हो चुका है और बहुत टफ लग रहा है इसमें समझना। तो बस क्लियर एक कमांड है जो बहुत यूज़ होता है, ये दबा के आप अपना वर्क स्पेस को काफ़ी क्लीन रख सकते हो। इतना सारा कोड रख के मतलब भी नहीं, सारे हिस्ट्री इरेज कर दो और उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अब सेकंड थिंग जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और लोग बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, वो है अप एरो। अप एरो जब आप बटन दबाओगे तो उससे ये होता है कि जो भी रिसेंट कमांड है वो दिखने लगते हैं। जैसे मेरा क्लियर था, क्लियर दिख रहा है। अगेन डाउन एरो से वापस से मैं करंट पोजीशन पे आ जाऊंगा। तो अभी मैं अप कर रहा हूँ तो जो भी मेरे रिसेंट कमांड्स है वो कंटिन्यूसली आते रहेंगे। इससे हमारा बार-बार लिखने का टाइम वेस्ट नहीं होता है। और अब अगर आपको पता है आपने पहले लिखा था तो आपको सिंपली बस अप एरो यूज़ करना और आप अपने रिसेंट कमांड्स को इजीली अपने सामने ला सकते हो। तो अभी तक हम लोगों ने अच्छे से सीख लिया कि कॉपी कैसे करते हैं, पेस्ट कैसे करते हैं और उसको मूव कैसे करते हैं, डायरेक्टरी कैसे बनाते हैं, फाइल कैसे बनाते हैं, बहुत सारी चीज़। लेकिन अब जो हम सीखेंगे वो है कि हम रीनेम कैसे करते हैं। तो रीनेम करने के लिए हमारे पास कोई नया कमांड नहीं, बस हम एम वी कमांड का यूज़ करते हैं रीनेम करने के लिए।
हाँ अजीब लग रहा होगा लेकिन ऐसा ही है। मुझे एम वी लिखना है, स्पेस देके मेरे को जिस फाइल को कन्वर्ट करना है उसका नाम देना है। तो जैसे मैंने एल एस कर दिया, अब मैं यहाँ पे readme cloud shell dot T X T को चेंज कर देता हूँ, ठीक है, इसका नाम मैं रिप्लेस कर देता हूँ। तो मुझे सिंपली एम वी लिखना है, स्पेस लिख के रीडमी जो मुझे चेंज करना है उसका नाम लिखना है, स्पेस देना है। और अब जो मैं दूंगा तो पाथ के बदले मैं सीधा टेक्स्ट का नाम दे दूंगा जो मुझे रिप्लेस करना है उससे। जैसे मैं कर देता हूँ A A dot T X T. तो अब इंटर करते से ये चेंज हो गया है। जैसे मैं एल एस करता हूँ तो आप देख सकते हो पहले रीडमी था, अभी A A dot T X T हो गया। अब ऐसा सिनेरियो मान के चलो कि जहाँ पे मुझे ये करना है कि मुझे मूव भी करना है और फाइल का नेम भी चेंज कर सकता है, तो खैर वो भी पॉसिबल है। हम यही कमांड का यूज़ करके मूव भी करेंगे और फाइल का नेम भी चेंज कर सकते हैं। अब एक्चुअली एक कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि सेम कमांड से दोनों ऑपरेट कैसे हो रहे हैं, तो ऐसा कोई कन्फ्यूजन की बात नहीं है, वो बस हमारा सारा खेल एक्सटेंशन का है। जैसे इस केस में मैं test dot T X T लिख रहा हूँ, टेस्ट के साथ जैसे अगर मुझे रीनेम करना है तो, तो, तो मैं एक काम करता हूँ, इसको इरेज कर लेता हूँ, एल एस करके देख लेता हूँ। अभी इस केस में हमारे सामने दो फाइल है, A A dot T X T और test dot T T X T. अब मुझे क्या करना है कि test dot T X T को री-, रिप्लेस भी करना है, उसको मूव भी कर देना है और साथ में उसका नेम भी चेंज कर देना है, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, let me do L S, okay, मैं एल एस करता हूँ। अब देख रहे हो यहाँ पे कोई डायरेक्टरी नहीं है, सैम्पल के अंदर कोई डायरेक्टरी नहीं है, तो मैं एक बना लेता हूँ M K D I R space, और इस बार मैं डायरेक्टरी का नाम दे देता हूँ चेंज्ड नेम, ठीक है। ये चेंज नेम नाम से एक डायरेक्टरी, एल एस करता हूँ, ब्लू कलर में डिनोट हो रहा है, दिख रहा है कि यहाँ पे एक डायरेक्टरी एग्जिस्ट करता है। अब मैं क्या करूँगा, एम वी करके test dot T x T को मैं, मैं चेंज नेम के अंदर डाल देता हूँ। तो test dot T x T करता हूँ, स्पेस लगा के यहाँ पे लिख देता हूँ चेंज नेम, ठीक है। यहाँ पे चेंज नेम आ गया, स्लैश। अब मैं इसके अंदर मुझे जो अपने फाइल का नाम देना है अब वो मुझे फाइल नाम का डालना पड़ेगा। तो जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ इट्स चेंज्ड, ठीक है, it's change dot T X T. तो अब ये जो है ना वहाँ पे जाएगा और उसका नाम भी चेंज हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखो मैंने एक्सटेंशन दे दिया हूँ डॉट टी एक्स टी का, तो वो रिकॉग्नाइज कर लेता है कि अब हमको इस नेम में कन्वर्ट कर देना है। तो अब मैंने इंटर दबाया, कुछ एरर नहीं आया। अब मैं एल एस करता हूँ, देखता हूँ यहाँ पे नहीं है, नहीं है मतलब वहाँ चला जाना चाहिए, ठीक है। तो मैं अभी चेंज डायरेक्टरी करता हूँ सी डी करके, और उसके बाद मैं उसके अंदर जाता हूँ चेंज नेम, उसके अंदर गया, एल एस करता हूँ, तो देख रहे हो यहाँ पे चेंज हो गया, वो उसका नाम चेंज हो गया, लेकिन वो फाइल कट होके पेस्ट हो गया वहाँ पे। तो बस यही सारा फंडा है एम वी के अंदर का। तो अब मैं सी डी टिल्डे करके होम डायरेक्टरी पे आ जाता हूँ, ठीक है, एल एस कर लेता हूँ। और आपके सामने ये है सैम्पल, एक डायरेक्टरी है टेक्नोलॉजी, एक directory test dot T X T एक फाइल है।
थिंग इज़ कि अभी तक हमने बहुत कुछ सीख लिया है, बहुत कुछ कर लिया है, लेकिन अब हमको क्या करना है पता है? अब हम सीखेंगे डिलीट करना। बाय द वे ये अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन सीख लेते हैं। तो मैं सीडी करके टेक्नोलॉजी में आता हूँ, एल एस करता हूँ, यहाँ पे एक फोल्डर है टेस्ट नाम से। अगेन मैं टेस्ट के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे हमारा मेन फाइल है टेस्ट डॉट टी एक्स टी, ठीक है। तो एज ऑफ नाउ चलो मैं इसको डिलीट करता हूँ। तो रिमूव कर, करते हैं बेसिकली लिनक्स में जो बोलते हैं ना डिलीट मतलब रिमूव करना, तो उसका शॉर्टकट आर एम, मतलब यही कमांड है आर एम, स्पेस देना और उस चीज़ का नाम डाल देना जो भी आपको डिलीट करना है। तो यहाँ पे मैं टेस्ट डॉट टी एक्स टी कर रहा हूँ, तो ये दबाने पे रिमूव हो जाएगा। बस एक इंपॉर्टेंट बात हमेशा याद रखना कि लिनक्स में रिसाइकल बिन नहीं होता है। एक बार तुमने डिलीट कर दिया मतलब कहानी ख़त्म, और हो सकता है कि फिर बहुत मसले हो जाए, तो गलती से भी ये हरकत मत करना, ठीक है ना। तो अभी मैं एल एस करके देख लेता हूँ और देख सकते हो अभी यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है, इसका मतलब वो हमेशा के लिए डिलीट हो चुका है। तो इस तरह से हम रिमूव करते हैं लिनक्स के अंदर। सो रिमूव करना भी काफ़ी आसान काम था, इट वाज प्रेटी सिंपल, लेकिन अब इसको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करने का टाइम आ गया। अब जैसे पहला सिचुएशन ये है कि मुझे सैंपल के अंदर डिलीट करना है, ठीक है, बिना यहाँ से जाए हुए। तो जैसा कि मैंने बताया था कि अगर आप डायरेक्टली लोकेशन डाल दो, पाथ डाल दो तो भी हो सकता है। तो जैसे मैं आर एम करके टिल्डे लगा लेता हूँ, यानी डेस्कटॉप पे मुझे जाने की ज़रूरत नहीं, यहीं से कर रहा हूँ मैं स्लैश। अब मुझे पता है वो सैम्पल के अंदर, इसलिए मैं सैम्पल लिख रहा हूँ। और अब मुझे स्लैश करके मैं देख रहा हूँ कि एक्चुअली कौन सा फाइल है उसके अंदर, और मुझे याद नहीं आ रहा है कि फाइल कौन सा था, क्या था। एक काम करते हैं, मैं इस डायरेक्टरी को डिलीट कर देता हूँ, आई थिंक ये बेटर ऑप्शन है। ओह, ये हो नहीं रहा है। अब एक्चुअली यही कैच है, बात है कि डायरेक्टरी ऐसे डिलीट नहीं होती, क्योंकि मैं यहाँ पे आपके सामने अभी नई चीज़ इंट्रोड्यूस करना चाह रहा हूँ और वो है ऑप्शन फ्लैग्स। अभी तक आपने वो देखा नहीं था, तो अब मैं बताता हूँ कि फ्लैग क्या होता है। हर कमांड के आगे कुछ ना कुछ फ्लैग होता है जिसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है एक पर, हर पर्टिकुलर सिचुएशंस में। तो मैं इसके साथ अभी शुरुआत करता हूँ। तो अभी इस केस में अगर आपको डायरेक्टरी डिलीट करनी है तो जैसे मैं हाइफन सैम्पल स्लैश ये सब डाल रहा हूँ, और मान के चलो मुझे पूरी की पूरी डायरेक्टरी डिलीट करनी है सैम्पल की, तो ये वर्क नहीं कर रहा था। तो इसके आगे ना मुझे बस हाइफन आर लगाना पड़ेगा और ये हो जाएगा काम। क्यों? बहुत सिंपल है। हाइफन आर डिनोट करता है कि ये रिकर्सिवली करेगा, क्योंकि देखो कोई भी फोल्डर के अंदर हो सकता है कि और भी फोल्डर्स हो और बहुत सारे फाइल्स हो, तो एक झटके में हम बहुत सारी चीज़ें डिलीट कर रहे होते हैं, one by one, one by one, recursion में उसमें काम चल रहा होता है।
क्योंकि फोल्डर के अंदर भी फोल्डर्स है तो वो भी हमको डिलीट करना है, ठीक है ना। तो इसीलिए हम हाइफन आर का यूज़ करते हैं। हाइफन आर मतलब रिकर्सिवली चीज़ों को डिलीट करने का काम करता है, और इसीलिए अब जब मैं हाइफन आर करूँगा तो देखो वो चीज़ और डिलीट हो गई। अब एल एस करके देख लेते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। तो मैं सी डी करता हूँ, होम डायरेक्टरी पे जाता हूँ टिल्डे करके, अब मैं एल एस करता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे अब कोई फोल्डर एग्जिस्ट ही नहीं कर सक करता है सैम्पल नाम से, जबकि वो था। और इस वक्त हमारे सामने सिर्फ एक ही फोल्डर है, वो है टेक्नोलॉजी फोल्डर। तो फिर मैं क्लियर कर लेता हूँ इसको, और उसके बाद एक बार हम एल एस कर लेते हैं, ठीक है। एल एस करते हैं, ये दिख रहा है, लेकिन अब हम ऑप्शन के साथ एल एस करेंगे तो एक बहुत ज़्यादा यूज़ होने वाली है, मैं यूज़ करता हूँ यहाँ पे, जैसे एल एस हाइफन एल, ठीक है, बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ये। और इसमें आप देख सकते हो कि बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, जैसे यूज़र कौन सा है, ग्रुप कौन सा है, परमिशंस क्या है और उसका नाम क्या है। तो ये भी यूज़ होता है, जब आप आगे बहुत सारी चीज़ सीखोगे तो बहुत काम में आएगा ये आपको। अब इसके अलावा एक और है एल एस का फ्लैग जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे एल एस हाइफन ए। तो ये करोगे तो आप देख सकते हो बहुत सारे डॉट वाले फाइल्स आ जाते हैं। ये सब हिडन होते हैं, कभी दिखते नहीं है, सिर्फ हाइफन ए करने से दिखता है। जिस सब के स्टार्टिंग में नोटिस करना डॉट है। और एक और चीज़ नोटिस करना यहाँ पे कि यहाँ पे डबल डॉट कुछ दिख रहा है, और याद है डबल डॉट मतलब क्या होता है, मैंने बताया था, इसका मतलब होता है वन स्टेप बैक। तो बेसिकली जब आप डबल टैप डॉट पे क्लिक करते हो तो आप ये वाला बैक बटन दबाते हो और कुछ नहीं करते हो, ये नहीं। इसी तरह हम बैक चले जाते हैं और यही मतलब होता है डबल डॉट का। तो और भी है एल एस के, ये सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले चीज़ थे जो मैंने आपको बता दिया। अब इसके अलावा हम और भी दूसरे कमांड्स के देखेंगे। तो जैसे मैं एम के डी I R करता था हमेशा एक फोल्डर क्रिएट करने के लिए, ठीक है, एम के डी I R से फोल्डर क्रिएट होता है। अब इसके आगे हम नाम डालते हैं और हो जाता है। अब इसके साथ ना एक प्रॉब्लम है, जैसे कि मैं एक हाई नाम से बना देता हूँ, एल एस कर लो, देख लो फोल्डर रेडी है, ठीक है। अगर मैं वापस से करता हूँ M K D I R space hi, तो जैसे ही मैं करूँगा इसने एक एरर थ्रो कर दिया, क्योंकि वहाँ पे ऑलरेडी एक फोल्डर एक डायरेक्टरी एग्जिस्ट करता था। तो इसलिए ना इसके लिए एक फ्लैग है जो बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, खास करके ऑटोमेशन के टाइम पे। मतलब अगर आपको ऑटोमेशन करना है तो ये फ्लैग यूज़ करना ही पड़ेगा, ठीक है, वरना हमेशा एरर आ जाएगा आपके ऑटोमेशंस के अंदर। तो वो है हाइफन पी, यानी M K D I R hi space hyphen P, वो फ्लैग है, वो यूज़ करने के बहुत फ़ायदे हैं। तो जैसे कि वो क्या करता है कि अगर ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है तो इग्नोर कर देगा, यानी हाई अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो इग्नोर कर देगा, और अगर नहीं करता एग्जिस्ट, वहाँ पे नहीं है तो वो क्रिएट करेगा। तो अभी यहाँ पे देख रहे हो उसने कोई एरर थ्रो नहीं दिया लास्ट टाइम के जैसा, वो बस कैरी ऑन कर लिया। तो ये अपने को खास करके बहुत काम में आएगा जब हम ऑटोमेशंस करेंगे, ठीक है। सो अब मैं रिमूव कर रहा हूँ हाई को, और ये हमने ऑलरेडी देख लिया था, वो नहीं हो रहा है, इसलिए हमको हाइफन आर यूज़ करना पड़ेगा उसको रिमूव करने के लिए। तो इस तरह हर कमांड में बहुत सारे तरह के अवेलेबल है। अब आप मैं भी सोच रहे होगे कि यार इतना सारा याद कैसे रखना, इट्स क्वाइट टफ. तो उसके लिए मैन कमांड याद रखना, हर कमांड का सिनॉप्सिस पूरे डिटेल्स आपको मिल जाएंगे। मैन लिखो, स्पेस देके कोई भी कमांड लिखो, जैसे मैं एल एस लिखता हूँ तो यहाँ पे मुझे एल एस का पूरा डिटेल आ जाएगा। तो डिटेल तो मेरे पास आ गया है अभी इसका। अभी जैसे यहाँ पे दिख सकता है सिनॉप्सिस के अंदर, सबसे पहले नेम है, फिर सिनॉप्सिस है, उसमें एल एस के अंदर ऑप्शंस लिखा हुआ है। ऑप्शन मतलब वही होता है जो नीचे आप देख रहे हो, हाइफन ए हाइफन एल जो हमने यूज़ भी किया था, और डिस्क्रिप्शन के नीचे भी लिखा हुआ है, सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। तो और आगे है फाइल, फाइल मतलब जहाँ पे आपको एग्जीक्यूट करना है, नीचे पूरी तरह से डिस्क्रिप्शन भी दिया हुआ है कि वो क्या होगा, फाइल का भी डेफिनेशन दिया हुआ है। और ये देखो मैंने हाइफन ए यूज़ किया था और वहाँ पे लिखा हुआ है डू नॉट इग्नोर एंट्रीज, और यही वजह से आया था, जो भी डॉट से शुरू हो रहे थे सारे के सारे आ गए थे, उसने किसी को इग्नोर नहीं किया, ठीक है। उसी तरह मैं थोड़ा और नीचे जाता हूँ अपने स्क्रीन पे, तो नीचे डाउन एरो से आप जा सकते हो बाय द वे. तो अब नीचे जाओगे तो यहाँ पे एल दिख रहा होगा उस आपको, तो जैसी एल देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है use a long listing format, तो ये थी लॉन्ग लिस्टिंग फॉर्मेट जो आपने देखा, ठीक। तो यही है ओवरऑल। उसके बाद और नीचे जाओ, सब कुछ डिटेल देखो, आप अपने खुद से देखो, और जब आपको कट करना हो तो क्यू दबा दो, आप यहाँ से इजीली निकल जाओगे, ठीक है। तो पूरा यही कंसेप्ट है, और हर कमांड के साथ आप चेक कर सकते हो। जैसे अभी मैं मैन करके आर एम कर देता हूँ, आर एम किया, हाइफन एफ दिख गया। हाइफन एफ फोर्स के लिए, यानी अगर कोई फाइल ऑलरेडी चल रही हो, वो वर्क कर रहा हो किसी प्रोसेस में हो और मुझे ज़बरदस्ती उसको डिलीट करना है, तो मैं हाइफन एफ यूज़ करता हूँ कि फोर्सफुली उस पर एक्शन परफॉर्म करना है। बाय द वे कभी मत करना, बहुत रिस्की चीज़ है, बिल्कुल भी मत करना, ठीक है। आप खुद से इसको देखो, समझो और देखो कि एक्चुअल में ये वर्क कैसे करता है, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं क्यों करता हूँ और वापस बैक चला जाता हूँ। तो ये बहुत ही सिंपल था, ईजी था समझने के लिए, और आपको अभी कंटिन्यूसली घर पे मेहनत करनी, जो भी मैंने बताया वापस से गो थ्रू करो जो भी मैंने बताया हूँ, और प्रैक्टिस करते रहो, अलग-अलग पाथ में डालो, अलग-अलग पाथ्स क्रिएट करो, फाइल्स क्रिएट करो टच कमांड से, और करते रहो। और जब प्रैक्टिस करते रहोगे धीरे-धीरे बहुत ज़्यादा यूज टू हो जाओगे और बाद में ये बहुत ईजी लगने लगेगा। अभी काफ़ी टफ लग रहा है लेकिन बहुत ईजी लगने लगेगा।